आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप सभी लोग इन्हें सुनते भी होंगे और इन्हें जानते भी होंगे। ये हमारे देश के प्रसिद्ध कवि हैं कुमार विश्वास साहब, और इनकी कविताओं के आप लोग दीवाने भी रहते हैं और जो प्यार में पड़े रहते हैं वो लोग इन्हें काफ़ी पसंद करते हैं। और वैसे आप देखिए हिंदी को इन्होंने काफ़ी मजबूती भी प्रदान की है और देश के कोने-कोने में आप देखिए हिंदी के जरिए हिंदी की कविताओं को ये पहुंचाने का काम भी कर रहे हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। कुछ और पिक्चर आप लोगों की अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रही होंगी। देखिए इनका परिवार है और आप लोग जानते हैं कि आम आदमी पार्टी से भी जुड़े रहे हैं, अरविंद केजरीवाल से भी जुड़े रहे, उनकी पार्टी में भी कुछ समय के लिए रहे हैं। तो इनका राजनीतिक जो यात्रा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। अगर हम लोग कुमार विश्वास के वास्तविक नाम की बात करें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इन्हें प्यार से लोग कुमार विश्वास कर, कहते हैं, लेकिन इनका वास्तविक नाम विश्वास कुमार शर्मा है। इनका जन्म होता है 10 फरवरी 1970 में पिलखुआ गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। और अगर आप लोग उत्तर प्रदेश को देखना चाहें ना तो देखिए ये उत्तर प्रदेश है, लखनऊ इसकी राजधानी है, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में आप देखें बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और राजनीति की दृष्टि से भी उत्तर प्रदेश काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। और ऐसा कहा जाता है कि दिल्ली की जो गद्दी है ना, उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। और प्रधानमंत्रियों की अगर आप लोग सूची उठा के देखें तो अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से निकल के आए हुए। इनके पिता का नाम डॉक्टर चन्द्रपाल शर्मा, जो आप देख लेक्चरर थे, और इनकी माता का नाम श्रीमती राम शर्मा और इनकी पत्नी का नाम मंजू शर्मा, डॉक्टर मंजू शर्मा एक प्रोफेसर है। इनकी दो बेटियां हैं, एक अग्रता विश्वास, दूसरी आप देखेंगे कुहू विश्वास। और इनकी अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो लाला गंगा सहाय स्कूल गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से इन्होंने शुरुआती शिक्षा ली और राजपूताना रेजिमेंट इंटर कॉलेज गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से इन्होंने आगे की शिक्षा ली। और विश्वविद्यालय की बात करें तो मेरठ विश्वविद्यालय से इन्होंने शिक्षा ली। और आप देखेंगे कि स्नातकोत्तर हिंदी में किए हुए हैं और कौरवी लोकगीतों में लोक चेतना विषय पर इन्होंने पीएचडी भी की हुई है। और पीएचडी आप लोग कर लेते हैं तो आप देखते हैं कि डॉक्टर कुमार विश्वास लिखने लग जाता है, यानी कि डॉक्टर आपके आगे लग जाता है नाम के। अगर कुमार विश्वास के हम लोग करियर की बात करें तो आप देखेंगे कुमार विश्वास ने अपने करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ चौरासी में राजस्थान की लाला लाजपत राय यूनिवर्सिटी में बतौर प्रोफेसर की थी और वह यहाँ बच्चों बच्चों को हिंदी साहित्य की शिक्षा प्रदान करते थे। और धीरे धीरे कुमार विश्वास ने हिंदी साहित्य के ज्ञान को कविता में लाना शुरू किया और बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ कुमार विश्वास कवि सम्मेलनों में भी भाग लेने लगे और उन्होंने अब तक हजारों कवि सम्मेलन में भाग लिया और कवि सम्मेलनों से कुमार विश्वास अत्यधिक प्रसिद्धि मिली ने और उन्हें उन्होंने देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी कवि सम्मेलनों में हिस्सा लिया, कई अन्य देशों में भी जाते रहते हैं। और कुमार विश्वास की एक रचना कोई दीवाना कहता है को लोग खूब सराहना भी करते हैं और सुनते भी हैं। आम जनता से लेकर बड़ी-बड़ी हस्तियां, नेता, पत्रकारों, बिजनेस टाइकून सभी ने उनकी कवि और लेखक के रूप में प्रशंसा की है। और देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री भी कुमार विश्वास की कविताओं के प्रशंसक रहे हैं। और इसके अलावा आप देखें कुमार विश्वास ने बॉलीवुड के बड़े और सम्मानित बैनर्स और टेलीविजन प्रोडक्शन हाउस के साथ भी लिरिक्स, स्टोरी और डायलॉग राइटिंग का काम भी किया है। और इस तरह देखते ही देखते कुमार विश्वास देश के सबसे लोकप्रिय और महंगे कवियों में शुमार हो गए हैं। अगर हम लोग इनकी लव स्टोरी की बात करें तो राजस्थान में अध्यापन कार्य के दौरान कुमार विश्वास की मुलाकात मंजू शर्मा से होती है और मंजू भी उसी कॉलेज में लेक्चरर थी और धीरे धीरे दोनों की मुलाकात बढ़ी और प्यार में बदल गई और दोनों शादी करना चाहते थे, लेकिन दोनों को ही पता था कि जाति अलग-अलग होने की वजह से उनके घर वाले नहीं मानेंगे। और ये परेशानी आप देखते हैं कई जगह आप लोगों को देखने को मिलती है। जातियों को देखा जाता है, धर्म को देखा जाता है। ऐसे में दोनों ने पहले शादी की और फिर अपने अपने घर इस बात की जानकारी दी। और शुरुआत में दोनों परिवारों ने इस शादी का विरोध किया था और इसके चलते कुमार विश्वास और मंजू शर्मा किराए के घर में रहने लगे थे। और कुमार विश्वास करीब दो साल तक अपने घर में एंट्री मिली। और इसके बाद आप देखें जब कुमार विश्वास की बेटी हुई तो उनके घर वालों ने उन्हें अपनाया और दूसरी तरफ मंजू शर्मा के घर वालों ने भी कुमार विश्वास को दामाद के रूप में स्वीकार कर लिया है। अगर हम लोग इनके राजनीतिक जीवन की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि अन्ना आंदोलन हुआ जन लोकपाल के लिए और ऐसा माना जा रहा था कि लोकपाल आएगा, देश में से भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। लोकपाल आ चुका है, नियुक्ति हो चुकी है, लेकिन आप देखते हैं भ्रष्टाचार ज्यों का त्यों बना हुआ है। देखिए, जब तक देश में जागरूकता नहीं होगी, लोग पढ़े लिखे नहीं होंगे, तब तक कुछ नहीं होने वाला है। और साल 2011 में अन्ना हजारे ने जन लोकपाल बिल को लेकर जंतर मंतर पर अनशन शुरू किया और इस आंदोलन को पूरे देश में सहयोग मिला और कुमार विश्वास ने भी बढ़ चढ़कर इस आंदोलन में हिस्सा लिया और इसके चलते उन्हें गिरफ्तार भी किया गया। और इस आंदोलन के खत्म होने के बाद अरविंद केजरीवाल, कुमार विश्वास सहित आंदोलन में शामिल अन्य लोगों ने मिलकर आम आदमी पार्टी का गठन किया। हालांकि अन्ना हजारे इसके खिलाफ थे पार्टी के, और लेकिन राजनीतिक पार्टी की स्थापना करने वालों का मत था कि आंदोलन को दिशा देने के लिए आवश्यक ही राजनीति में प्रवेश किया जाए, बिना राजनीति के कुछ नहीं हो सकता है।
और आम आदमी पार्टी ने सबसे पहले साल 2013 में हुए दिल्ली विधानसभा चुनाव में हिस्सा लिया और इस चुनाव में कुमार विश्वास ने भी सक्रिय तौर पर भूमिका निभाई और कुमार विश्वास ने आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों के लिए कई सभाएं भी की। उन्होंने पार्टी के साइबर ब्रांच को संभाला, साइबर ब्रांच को, और 120 से भी ज्यादा यात्राएं की। और इस चुनाव में आम आदमी आम आदमी पार्टी को 70 सीटों में से, क्योंकि दिल्ली में आप देखते हैं कि विधानसभा में 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 7 सीटें देखने को मिलेगी, तो 70 में से 28 सीटें पहली बार इन्हें मिलती है। और आप सोचिए कि 2012 में पार्टी की स्थापना होती है, 2013 में एक साल बाद चुनाव होता है, उसमें 28 सीटें मिलती हैं। इतनी तेजी से आम आदमी पार्टी बढ़ी है, शायद दूसरी पार्टी नहीं बढ़ पाई है और सीटें मिली। इसके बाद कांग्रेस के समर्थन से केजरीवाल ने उनचास दिनों तक दिल्ली में सरकार भी चलाई। फिर आपने देखा होगा कि इस, इन्होंने इस्तीफा दे दिया था अरविंद केजरीवाल ने। फिर साल 2014 में लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने पूरे देश में चुनाव लड़ा, जहां एक तरफ अरविंद केजरीवाल केजरीवाल बनारस में नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ गए थे, वहीं कुमार विश्वास ने अमेठी में राहुल गांधी के खिलाफ नामांकन दाखिल किया था। और यह पहला मौका था जब कुमार विश्वास ने कोई लोकसभा कोई चुनाव लड़ा था। और कुमार विश्वास ने अमेठी में जमकर प्रचार किया। हालांकि कुमार विश्वास का यह चुनाव जीत नहीं सके थे। और इसके बाद साल 2015 में दिल्ली में हुए विधानसभा चुनाव में कुमार विश्वास ने एक बार फिर से आम आदमी पार्टी के लिए प्रचार किया। और इस बार आपको मालूम होगा कि पार्टी को 70 सीटों में से सड़सठ सीटें जीत में मिली थी और एक भारी बहुमत मिला था, ये 70 में से सड़सठ सीटें। और साल 2015 में दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार बनती है और आप देखते हैं कि अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री बनते हैं और बनने के बाद से ही कुमार विश्वास पार्टी में अलग धलग पड़ने लगे। उन्हें पार्टी ने राजस्थान का प्रभारी जरूर बनाया, लेकिन पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने राजस्थान में चुनाव प्रचार की उनकी योजना पर भी ध्यान नहीं दिया। और इसके अलावा आम आदमी पार्टी को अपने कोटे से 3 राज्यसभा सदस्य चुनने थे, तब भी पार्टी ने कुमार विश्वास को दरकिनार करते हुए संजय सिंह, एन डी गुप्ता और सुशील कुमार गुप्ता को राज्यसभा सांसद बनाया था। कहते हैं कि इससे भी इनकी नाराजगी थी। और इन सब चीजों से अरविंद केजरीवाल और कुमार विश्वास के बीच दूरियां बढ़ने लगी और कुमार विश्वास ने पार्टी के नेताओं के बीच इन सभी चीजों का विरोध किया तो उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। ऐसे में उन्होंने मीडिया में अरविंद केजरीवाल और पार्टी के फैसलों के विरोध में बयान देना शुरू कर दिया और इन्हीं सब चीजों के चलते कुमार विश्वास को आम आदमी पार्टी से अलग होना पड़ा। तो ये तो इनका राजनीतिक यात्रा होती है। कुछ इन्हें सम्मान भी मिले हुए हैं, अवार्ड्स भी मिले हुए हैं, पुरस्कार। उन्नीस सौ चौरानवे में काव्य कुमार अवार्ड से सम्मानित किया गया था। 2004 में डॉक्टर सुमन सुमन अलंकरण अवार्ड से सम्मानित किया गया था और 2006 में साहित्य श्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। 2010 में डॉक्टर उर्मिलिस गीत श्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अब आप देखिए, जब इस तरह के किसी पद पर पहुंचते हो तो आपके बहुत चाहने वाले भी होते हैं और ना चाहने वाले भी होते हैं, पसंद करने वाले, ना पसंद करने वाले। तो इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद में तो कुमार विश्वास ने एक कवि सम्मेलन के दौरान इमाम हुसैन और हिंदू देवी देवताओं के बारे में अपमानजनक टिप्पणी की थी और जिसको लेकर विवाद हो गया था। हालांकि बाद में कुमार विश्वास ने अपने बयान के लिए माफी भी मांगी थी। एक मीडिया रिपोर्टल द्वारा एक स्टिंग ऑपरेशन करवाया गया था जिसमें आम आदमी पार्टी के नेताओं पर गैर कानूनी रूप से कैश दान करने का आरोप लगा था। उन नेताओं में कुमार विश्वास का भी नाम शामिल था। और कुमार विश्वास के विरुद्ध संजय गहलोत ने एक एफआईआर भी दर्ज कराई थी क्योंकि उन्होंने वाल्मीकि समाज के खिलाफ विवादित बयान दिया था। और 2022 में पंजाब विधानसभा चुनाव के दौरान कुमार विश्वास ने यह कहकर बवाल मचा दिया था कि केजरीवाल ने एक बार उनसे कहा था कि क्या हो गया, अगर पंजाब का सीएम नहीं बना तो आजाद देश का पीएम बन जाऊंगा। उनके इस बयान को लेकर खासा बवाल भी हुआ था और उनके इस बयान का हवाला देकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राहुल गांधी सहित अन्य नेताओं ने केजरीवाल को जमकर घेरा था और दूसरी तरफ केजरीवाल ने इन सब बयान को बकवास करार दिया था। और अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि इन्होंने आरएसएस पर और जो कट्टरपंथी हैं उन पर एक बयान दिया हुआ है, अनपढ़ कहा हुआ है, तो उसको लेकर भी इन पर विवाद चल रहा है, आलोचना भी की जा रही है। तो एक शॉर्ट biography है कुमार विश्वास की।